कह रहा है भाजपा आएगी गुंडा गर्दी जाएगी भाजपा आएगी दंगे रुकवाएगी भाजपा आएगी पत्थर बाजी रुकवाएगी भाजपा आएगी बेहिमानी रुकवाएगी भाजपा आएगी महिला सुरक्षा लाएगी भाजपा आएगी रोजगार लाएगी भाजपा आएगी समुरुद राजस्थान बनाएगी मेरे परिवार जनो राजस्थान की जनता का संदेश कॉंग्रेस के नेताओं तक भी पहुँच चुका है यहां मुख्मंत्री गहलोजी को भी पता है कि कॉंग्रेस सरकार की विदाई का काउंट डाउन शुरू हो चुका है और आपने सुना होगा इसका मेरे पास सबूत है दिल्ली में बैटे हुए कुछ लोगों को भले भरोसा नहो कि गहलोजी जा रहे हैं लेकिन गहलोजी को खुद को भरोसा है को जा रहे हैं और इसलिए गहलोजी ने भी एक प्रकार से भाजपा को बदाई दे दी है आप देखें कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री आजकल क्या बोल रहे हैं वो अब आग्रह कर रहे हैं कि भाजपा सरकार बनने के बाद उनकी योजनाओं को बंद न किया जाएं ऐसा कह रहे हैं वो उनकी योजनाओं को बंद न किया जाएं तो पहले तो गहलोजी आपने पराज़ाई स्विकार कर लिया हमारी सरकार बनेगी ये बात को सारवजे नहीं कह दिया मैं आपका आभार व्यक्त करता है और आपने जब इतना इमानदार इसे कह दिया है तो मोदी तो आपसे अनेक गुना इमानदार है मैं राजस्तान की जनता को विश्वाद दुलाता हूँ कि भले गहलोजी की सरकार ने योजना ये चालू की होगी लेकिन जनहित की किसी योजना को भाजपा सरकार बनने के बात उसको रोकेगी नहीं उसको अच्छा करने का बहतर बनाने का अपने आज़ करेगी और ये मोदी की गरंटी है मोधी की गारंटी मतलब हार गारंटी के पूरा होने की गारंटी लेकिन राजस्तान के भाई और बेहनों मैं एक और बात की गारंटी देना चाहता हूँ जिन जिन ने यहां ब्रस्टा चार किया है योजनाये तो हम चलाए रखेंगे सुधार भी करेंगे लेकिन जिन जिन लोगों ने ब्रस्टा चार किया है गरीबों के पैसे लूटे हैं उनके खिलाब तो कारवाई जरूर होगी ये भी मोदी की गारंटी है ये लोग मोदी को चाहे जितना गाली देते रहें चाहे जितना उसकी कब्र खोदने के सपने देखते रहें करप्शन पर कठोर कारवाई जारी रहेगी कॉंग्रेस सरकार का तो हाल ये है कॉंग्रेस सरकार का तो हाल ये है आपनों घोडो छाया में बांधनो दूजा को फरबा दियो यानि जनता के पैसों से अपनी तिजोरी भरो और जनता को बेहाल छोड़ दो राजस्तान के युवाओं के साथ जो दोखा किया गया है भाजपा उसकी तह तक भी जाएगी यहां के पेपर लिप माफिया को पेपर लिप माफिया ख़दान माफिया सुनते थे हम पेपर लिप माफिया मैं राजस्तान के नव जमानों को बादा करता हूँ नव जमानों मुझे परोसा करना यह पेपर लिप माफिया का पाताल मैं भी जाकर उसका हिसाब किया जाएगा मैं आपको भरोसा देता हूँ नव जवानों के भविश्य के साथ जिसने खिलवार किया है ऐसे पेपर लिख माफिया को छोड़ा नहीं जाएगा उन्हें कडी सी कडी सजा दिलाई जाएगी साथियों कॉंग्रेस वोट पाने के लिए भाती भाती के छल प्रपंच ये करती रहती है जूठी गोचनाएं जूठे वाइदे ये तो कॉंग्रेस का स्वभाव बन गया है अब आप देखिए हमारे सईनिकों के साथ भी वन रैंक वन पैंचन को लेकर ऐसा ही छल इनों ने किया था दसकों तक कॉंग्रेस ने वन रैंक वन पैंचन का मामला लटकाए रखा कॉंग्रेस सिरब पांसो करोड रुपिये दिखा कर कहती थी कि वन रैंक वन पैंचन को लागू करेगी जबकि पांसो करोड रुपिये में ये करना असंभव था मुश्किल था और कॉंग्रेस को मालूम भी था लेकिन लोगों के आँख में धूल जांकने के लिए ये ड्रामा करने में भी वो हिजग ऐसे नहीं है राजस्तान के मेरे बीर भाई और बैनो मोदी ने अपने सैनिक परिवारों को वन रैंक वन पेंशन इसकी गारंटी दी थी हमने दंके की चोट पर इसे पूरा किया आपको हैरानी होगी कि अभी तक पूर्व सैनिकों को अब देखिये उन्होंने क्या खेल खेला था पांचो करोड रुपिया का ड्रामा हमने अब तक सत्तर हजार करोड रुपिये वन रैंक वन पेंशन के तहर हमारे सेना के जवानों को मिल चुके हैं अब आप सोचिए कहां पांचो करोड रुपिये और कहां सत्तर हजार करोड रुपिये याद रखी है कॉंग्रेस ऐसे ही ठगी करती है ऐसे ही जुठ बोलती है मेरे परिबार जणो जब भी कॉंग्रेस को पक्का हो जाता है कि वो चुनाव हारने वाली है तो ऐसी ऐसी जुठी गोशनाय करने में लग जाती है अख़बारों में टीवी पर चाहे रहने के लिए खजाना लुटा देती है राज़तान में भी ये ऐसा ही खेल खेल रहे है जनता को दोखा देने में जुठ गए है ये सोच रहे हैं कि जनता इनकी बातों में आ जाएगी इनके पांच साल के कुशासन को भूल जाएगी इसलिए इन्होंने फिर धड़ा धड़ गोश्राइजे करनी शुरू कर दी है लेकिन मेवार की राज़सकान की जनता तो पूछ रही है कि इतनी ही चिंता थी तो बीचे चार पांच साल कहां थे कुर्सी बचाने के सिवाए को काम किया है ग्या गरीब कल्यान की गारंटी तो मोधी पूरा कर रहा है कोरोना कान में हर परिवार का चूला जलता रहे गरीब का बच्चा भी भूखा सूना जाए मोधी ने उस गारंटी को पूरा करके दिखाया है हर गरीब को कोरोना का मुप्त टिका लगे ये गारंटी मोधी ने पूरी की हर गरीब का अस्पताल में मुप्त इलाज हो ये गारंटी मोधी ने पूरी की और आप जानते हैं हमारा समाज में परिवार में अगर मां बिमार हो जाए कितनी ही पीडा हो कितनी ही तकलीफ हो लेकिन मां परिवार में किसी को पता नहीं चलने देती तो वो बिमार है दर्द हो रहा है वो अपना काम करती रहती है मुसिबत पीडा दर्द सहती रहती है क्यों क्यों कि मां के मन में होता है कि अगर बच्चों को बिमारी का पता चल जाएगा और अस्पताल में जाएंगे भारी भरकम बील आएगा ये बच्चे करजदार बन जाएंगे बेटे पर करज नहीं करने देना है बले दो साल पहले चली जाओं बले दर्द सहती रहों लेकिन बेटे को करज में नहीं डूबने दूँगी ये हमारे देश की माताएं सोचती है लेकिन मेरी माताएं बहने अब आपका बेटा दिल्ली में बैठा अब आपको बिमारी सहनी नहीं पड़ेगी ये आपका बेटा पांच लाख रुपिय तर आपके इलाज का खर्चा करने के लिए आपको गारंटी देता रहा है और पूरी कर रहा है आज मैं राजस्तान के हर गरीब दली पिछडे और राजिवासी परिवारों को एक और गारंटी दे रहा हूं मोदी हर गरीब को पक्की छट देगा पक का घर देगा अब तक चार करोड घर बना दिये हैं और जिनका बाकी रहा है काम चालू है और आपका घर भी बनेगा ये मोदी की गारंटी है आपके गाउं में ऐसा कोई भी गरीब परिवार हो जिसका पक्की छट नहीं है उसको जाके बता देना मोदी आया था सावल या सेड के चरणों में बैठ करके बोलके गया है कि तेरा भी पक्का घर बन जाएगा मोदी ने राजस्तान के लाखों परिवारों को पाइप से पानी पहुचाने की गारंटी भी दी है और मोदी आज गारंटी देता ऐसा नहीं जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था नर्वदा का पानी राजस्तान को देना था आज हिंदुस्तान में देखिए एक राज्य दूसरे राज्य को पानी देना मना करता है दो-दो राज्यों के बीच में लड़ाई होती है लेकिन ये मोदी की गारंटी थी अगर नर्वदा का पानी गुजरात को मिलता है राजस्तान को भी जरुत है राजस्तान भी मेरा है मैं राजस्तान को तरसा नहीं रख सकता हूं और नर्व्दा का पानी कोई जग्रा नहीं कोई बिवाद नहीं कोई कोड कचरी नहीं आज राजस्तान के कई जिलों में नर्व्दा का पानी पहुत रहा है यह मोधी की गारंटी होती है राजस्तान के मेरी माता ये बेहने मैं गुजरात से जानता हूँ बीना पानी कैसे जिन्दगी मुश्किल जिसे गुजरती है सुखा प्रदेश है बारिस कम होती है उसके बावजुद भी गारंटी दी है मेरी माता ये बेहने आपके रसोई घर में नल से जल ये मोदी की गारंटी है राज के 45 लाग जैधिक परिवारों तक पिछले चार साल में नल से जल पहुँच चुका है और अगर यहां एक कुर्सी बचाओं सरकार न होती न भाजपा की सरकार होती तो आज मेरा काम पूरा हो गया होता लेकिन मैं आपको घर्णरी देता हूं भाजपा सरकार बनते ही जिन गरों में अभी नल से जल नहीं पहुँचाए है वहां भी तेजगती से पहुच जाएगा है कि मेरे परिवार जोनों कि इस खेत्र में सीचाए के पानी की जो दिक्कत है मैं उससे भी भली भाती जानता है यह पूरा खेत्र हम गुजरात के लोगों में तो ऐसा ही लगता है जिस हमारा ही गर है भाजपा सरकार मनने के बाद किसानों के सिचाए से जुड़ी समस्याओं का भी समाधान किया जाएगा मेरे परिवार जानों गरीब बलीद पिछड़े आदिवासी को सिविधा देने और ससक्त करने के ऐसे हर काम तो मोदी कर रहा है कॉंग्रेस ने क्या किया है का या तो मोदी को गाली देती है या फिर भाजपा सरकार की योजनाओं को रोकती है क्कॉंग्रेस जो भी योजनाय बनाती है वह बीना प्रक्ताचार के लागू हो जाए यह संभवी नहीं है अब आप मुझे पताईए मात्मा गांधी स्वच्छता के आगरेई थे कि नहीं थे जरा मुझे जवाब दीजिए मात्मा गांधी स्वच्छता के आगरेई थे कि नहीं थे मात्मा गांधी हमें स्वच्छता के लिए कहके गए थे कि नहीं गए थे क्या 75 साल तक कांग्रेज को जितना भी समय, 85 साल में काम करने का मोका मिला, क्या ये स्वच्चता के लिए उनको काम करना चीस अगर नहीं करना चीस था? स्वच्चता होती मिमारी जाती कि नहीं जाती हैं मुझे बताए्ये कल पुरे देश में गाउं-गाउं स्वच्चता का भियान हुआ क्या स्वच्चता का काम कि इसमें भी भाजपा कॉंग्रेस जहता है क्या क्या कॉंग्रेस के लोगों को स्वच्चता करने में क्या जाता तो था करनी चाहिए थी Elite करम था कैंगी मोंत्य को स्वच्चती हो रहा है। मैं तो ये सवी पॉลिटिकल पार्डियों को कहना चाहता हूं और ये सारा गंभ गढड़मनदन को भी कहना चाहता हूं अनरे कम से कंदck अधा काम सवस्थटा का काम को हाथ में लो चलो भाई गांधी जैनती पर नहीं करना है तो खुद के जन्म दिवस्पर करो